नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल aloksvlog पर। दोस्तों, आज की अपनी इस वीडियो में मैं आप सभी से सकुलेंट वैरायटी के इस खूबसूरत पौधे jade plant के ऊपर बात करने वाला हूं, जो कि एक शुभ पौधा भी माना जाता है। इसकी ये छोटी-छोटी पत्तियां और इसका जो शेप बनता है अलग-अलग तरह से, वो देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। इसको हम हैंगिंग बास्केट के अंदर भी लगा सकते हैं, साथ ही साथ ये पॉट के अंदर भी बहुत अच्छा चलता है। कटिंग से बहुत ही आसानी से लगने वाला पौधा है। मैंने भी इसकी देखी यहाँ पर ढेर सारी कटिंग्स जो हैं ये इस तरीके से ग्रो बैग के अंदर जो है वो लगाकर रखी हुई हैं। तो ये दो पॉट मैंने इनके जो है रखे हैं अपने पास और इन दोनों के अंदर ही लगे हुए मेरे दोनों jade plant बहुत ही अच्छे से चल रहे हैं। दोस्तों, इनका केयर करना समर में या फिर जो है रेनी सीजन में ज़्यादा आसान है, लेकिन अगर बात विंटर की करी जाए तो विंटर में इनको स्पेशल केयर की ज़रूरत होती है। ये टाइम इनका डोरमेंसी का होता है, लेकिन इस डोरमेंसी के टाइम पर भी ये प्लांट जो है केयर मांगता है। दोस्तों, अलग-अलग प्लांट्स की अलग-अलग मौसम के हिसाब से अलग-अलग अपनी ज़रूरतें होती हैं। इनके अंदर अगर हम परिवर्तन करते रहते हैं और साथ ही साथ जो है इनका ध्यान रखते हैं तो हमारे प्लांट्स कभी भी ख़राब नहीं होते और सालों साल हमारे गार्डन के अंदर बने रहते हैं। jade plant एक ऐसा पौधा है जो बहुत लॉन्ग टाइम तक हमारे गार्डन के अंदर चलता है और देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है। दोस्तों, jade plant की केयर की बात अगर करी जाए तो विंटर में इसको स्पेशल केयर की ज़रूरत होती है। इस टाइम पर बहुत सारे लोगों के ये problems आ रही हैं कि उनके जेड प्लांट्स की लीव्स जो हैं वो गिर रही हैं या फिर येलो होकर गिर रही हैं। तो दोस्तों, वन बाय वन मैं आप सभी को ऐसी ट्रिक्स बताऊंगा जिनको अपनाने के बाद आपका jade plant जो है विंटर के अंदर भी इन सारी सिचुएशंस को फेस करते हुए बहुत अच्छा चलेगा और आगे जो है आपके गार्डन की खूबसूरती को इसी तरीके से बढ़ाता रहेगा। सबसे पहले बात करूंगा मैं वाटरिंग की। दोस्तों, आपका ये प्लांट जो होगा ये विंटर के अंदर ये वाटर के एक्सेस से ही ज़्यादातर अपनी पत्तियां गिराता है या फिर अपनी पत्तियों को पीला करके गिराता है। जैसे ही इसके मिट्टी के अंदर ओवर मॉइस्चर होगा यानी पानी ज़्यादा स्टैंड करेगा, तुरंत ही आपका ये प्लांट जो है रूट रॉटिंग का शिकार हो जाएगा और इसकी पत्तियां ड्रॉप आउट होना शुरू हो जाएंगी, क्योंकि एक सकुलेंट वैरायटी का पा-, प्लांट है और ये अपनी पत्तियों के अंदर ही वाटर स्टोर करके रखता है। इस वजह से इसकी वाटरिंग नेसेसिटी कोई बहुत ज़्यादा नहीं होती। और बात अगर विंटर की करी जाए तो विंटर में हमको इस चीज़ का ज़्यादा ही ध्यान रखना है। जब इसकी मिट्टी पूरी तरीके से ड्राई हो जाए तभी आप इसको वाटर प्रोवाइड कीजिए। आज मैंने इसके अंदर जो है हल्की सी वाटरिंग करी है, जिसकी वजह से आपको इसकी मिट्टी जो है वो आज मॉइस्ट दिख रही है। तो है क्या कि आपका ये प्लांट जो होता है वाटर को लेकर बहुत ही सेंसिटिव होता है। एक्स्ट्रा वाटर आपके इस प्लांट के लिए बहुत ज़्यादा खतरा है। ऐसा भी नहीं है कि इसको पानी की ज़रूरत नहीं होती, पानी चाहिए होता है, लेकिन जब मिट्टी पूरी तरीके से सूख जाए तभी आप इसके अंदर पानी दीजिए।
और अगर आप अपने प्लांट की मिट्टी को बेल ड्रेन बना रखा है, मतलब जिसके अंदर आपने प्लांट को लगा रखा है वो मिट्टी अगर बेल ड्रेन है, तो जैसे ही आप इसमें वाटरिंग करेंगे एक्स्ट्रा वाटर तुरंत ही ड्रेन आउट हो जाएगा और जो मॉइस्चर रुकेगा भी वो भी बहुत ही जल्दी वाष्पित होकर खत्म हो जाता है। तो मिट्टी हमेशा बेल ड्रेन बनाइए। अगर आपकी मिट्टी बेल ड्रेन होगी तो ये वाटर के एक्सेस वाली जो प्रॉब्लम है ये कहीं ना कहीं अपने आप सॉल्व हो जाएगी। दूसरी बात आपको जो ध्यान में रखनी है वो है इस प्लांट को सर्दियों से बचाना। सर्दियों में अक्सर ही कोहरा पड़ता है, साथ ही साथ जो है और रात के समय में टेम्परेचर जो है वो 10 डिग्री से जब बिलो हो जाता है उस टाइम पर जो है आपके इस प्लांट की रिक्वायरमेंट थोड़ी सी बदल जाती है। आप इसको शेड में रखिए। जैसा कि मेरे पास ये पोर्च साइड का एरिया है जहां पर मैंने अपने सारे प्लांट्स को रखा हुआ है, तो यहाँ पर अगर कोहरा पड़ता भी है तो मेरे प्लांट्स पर बहुत ज़्यादा उसका इफेक्ट नहीं आता है। आप भी अपने गार्डन के अंदर ऐसा हिस्सा चूज कीजिए, या फिर जो है आपने अगर इसको इंडोर प्लेस कर रखा है तो ये बहुत अच्छा है। इंडोर ऐसी जगह पर प्लेस कर दीजिए जहां पर इसको इनडायरेक्ट सनलाइट मिले, साथ ही साथ जो है ये कोहरा से भी बचा रहे। तो दोस्तों बात अगर सनलाइट की करी जाए तो ये प्लांट ऐसा नहीं है कि इसको सनलाइट की रिक्वायरमेंट बिल्कुल नहीं होती है। आप अगर ठंडियों के अंदर इसको ऐसी जगह पर रख रहे हैं जहां पर ये फॉग वगैरह से बच रहा है, लेकिन वहां पर इसको जो है वो सनलाइट बिल्कुल भी नहीं मिल पा रही है, तो वहां पर भी आप इस प्रॉब्लम को फेस कर सकते हैं कि हो सकता है कि आपका प्लांट अपनी पत्तियां गिराए। तो ऐसी जगह पर प्लेस कीजिए जहां पर इसको इनडायरेक्ट सनलाइट मिलती रहे। साथ ही साथ जो है हफ्ते में एक दो दिन इनको अगर आपके यहाँ अच्छी धूप हो रही है तो निकाल कर अच्छी सी धूप दिखा दीजिए। उसके बाद फिर से आप इसको सेमी शेड में या फिर जहां पर आपने शेड में रख रखा है, जहां पर इसको इनडायरेक्ट सनलाइट मिल रही है, वहीं पर प्लेस कर दीजिए। अब तीसरी बात जो है जिसको लेकर लोग बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं कि विंटर के अंदर हमारा जेड प्लांट्स जो है वो ग्रोथ क्यों नहीं कर रहा है, या फिर ग्रोथ कर रहा है तो इतना धीरे क्यों कर रहा है। तो दोस्तों विंटर के अंदर ये इसका डोरमेंसी टाइम होता है। ऐसे टाइम पर ये प्लांट ऑलरेडी अपनी ग्रोथ को कम कर देता है। इस वजह से आपको बिल्कुल भी फर्टिलाइजर वगैरह देकर इसकी ग्रोथ को बढ़ाने के लिए नहीं सोचना है। ये इनका डोरमेंसी का टाइम है, इसके अंदर इनको अच्छे से रेस्ट करने दीजिए और जैसे ही फरवरी का लास्ट वीक या फिर मार्च का फर्स्ट वीक आए आप इसको फर्टिलाइजर प्रोवाइड कर दीजिए। उस टाइम पर जो है धीरे धीरे करके ये अपनी ग्रोथ शुरू करेगा और जैसे ही ये डोरमेंसी से बाहर आएगा इसके अंदर बहुत ही अच्छी ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी। तो तीन चीज़ों का आपका ध्यान रखना है। पहला, वाटरिंग नेसेसिटी। वाटरिंग तभी प्रोवाइड करनी है जब मिट्टी इसकी पूरी तरीके से ड्राई हो जाए। दूसरी चीज़ जो है आपको इसको सर्दी से बचा कर रखना है। फॉग वगैरह के अंदर ऐसी जगह पर प्लेस करना है जहां पर ये डायरेक्टली फॉग के संपर्क में ना आए।
और साथ ही साथ जो है इसको इनडायरेक्ट सनलाइट मिलती भी रहे, हफ्ते में एक आध दिन की धूप आप इसको दिखा सकते हैं डायरेक्ट सनलाइट में रख के। तीसरी चीज़ जो आपको ध्यान में रखनी है, आपको इसको फर्टिलाइजर बिल्कुल भी नहीं देना है, डोरमेंसी में इनको अच्छे से रेस्ट करने देना है। अगर आप इस इन चीज़ों का ध्यान रखते हुए अपने जेड प्लांट्स की केयर कर ले जाएंगे तो जैसे ही इनके ग्रोथ का टाइम आएगा आपका ये प्लांट फिर से बहुत अच्छा चलेगा। आई थिंक मैंने आप सभी के सारे क्वेश्चंस के आंसर जो हैं अपनी इस वीडियो के अंदर दे दिए हैं। कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट करके बताइएगा। साथ ही साथ जो है मेरी इस वीडियो पे जो लोग नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। तब तक के लिए bye bye and take care.